हेलो दोस्तों, हाय, कैसे हैं आप लोग? और आज मैं आपको बताने जा रही हूँ फूल गोभी और आलू की सब्जी तरकारी। तो इसके लिए दोस्तों आपको लेना होगा एक मीडियम साइज़ का फूल गोभी और मीडियम साइज़ के चार आलू। तो हम क्या करेंगे, आलू और फूल गोभी को जैसे अभी मैं दिखा रही हूँ इस तरह से काट के धो के फिर उसको क्या करेंगे, थोड़ा कढ़ाई में तेल डाल के उसको थोड़ा भून लेंगे। देखिए मैं कैसे भून रही हूँ, इस तरह से बिल्कुल आप कीजिएगा और हल्का ब्राउन होने तक हम इसको भुनेंगे। गैस आपको ज़्यादा हाई नहीं करना है, मीडियम आंच पे आप इसको भूनते जाना है, थोड़ा सा तेल डाल के। देखिए कैसे कलर इसका आहिस्ता आहिस्ता चेंज होने लगा है और जैसे कि ये थोड़ा ब्राउन कलर का हो जाएगा हम इसको निकाल लेंगे। दोस्तों मैं यहाँ पर एक बात आपको बता दे रही हूँ कि जितना भी हो सके मैं सिंपल तरीके से आपको खाना बनाना यहाँ पर सिखाती रहती हूँ। मेरे ज़्यादातर खाना बिल्कुल घरेलू टाइप के होते हैं और घर में ही जो सामान अवेलेबल होता है उसी से ही आप खाना बना पाओगे, ऐसा ही मैं आपको करके दिखाती हूँ। तो ये देख सकते हैं आप, हमने थाली में रखा, इसको ब्राउन कलर का हो गया है और हम इसको अभी निकाल लिए हैं थाली में। देखिए, तो अभी हमारा बारी है मसाला पीसने की। इसके लिए दोस्तों हम लेंगे प्याज, लहसुन, अदरक, साबुत जीरा, टमाटर, लाल मिर्च और इसको हम मिक्सी में डाल के पीस लेंगे। टमाटर भी हमको पीस लेना है, इसी से ग्रेवी का टेस्ट बहुत अच्छा आ जाता है। तो ये मसाला बनने के बाद हम थोड़ा सा तेल गरम करके कढ़ाई पर उसमें थोड़ा सा चीनी डालेंगे। चीनी से दोस्तों जब बुलबुला उठने लगे ब्राउन कलर का, जो बोलते हैं कैरामलाइज्ड हो जाए, तब देखिए ये हो गया है हमारा कैरामलाइज्ड। और अभी आपको इसके ऊपर डालना है जो पिसा हुआ मसाला आप रखे हैं उसको डाल लेना है। देखिए ये गया हमारा मसाला कढ़ाई में। अब दोस्तों हम इसको भूनते जाएंगे, अच्छी तरह से हम इसको भुनेंगे। फिर इसके ऊपर हमको देना होगा हल्दी और नमक, तेज पत्ता और थोड़ा करी मसाला।
तो दोस्तों, ये सारा चीज़ अभी हम मसाले में डाल के फिर से इसको थोड़ा भुनेंगे। बिल्कुल देख लीजिए आप वीडियो में कैसे कर रही हूँ, आप उसी प्रकार से ही करिएगा। हम सारा चीज़ एक बार में डाल दिया, आप चाहो तो बारी बारी भी डाल सकते हो। फिर दोस्तों हम इस भुना हुआ मसाले में गोभी और आलू जो पहले से हम फ्राई करके रखे हैं, इसी को डालेंगे और थोड़ी देर पलटे को चलाएँगे। पाँच या दस मिनट भुनने के बाद दोस्तों आप इसमें डालेंगे पानी। तो दोस्तों मैं बात कर रही थी सिंपल तरीके की। वीडियो दोस्तों ऐसे ही नहीं बन जाता है, इसमें बड़ी मेहनत लगती है। तो आप अगर सब्सक्राइब करोगे, लाइक करोगे, शेयर करोगे, मुझे अच्छा लगेगा और और ज़्यादा मैं आपके लिए अच्छा अच्छा वीडियो बना पाऊँगी। देखिए हम पानी अभी डाल दिया। अभी दोस्तों हम इसमें उबाल आने देंगे। देखिए धीरे धीरे इसमें उबाल आने लगा है। उबाल आने के बाद दोस्तों हम इसको थोड़ा ढक लेंगे और धीमे आंच पर पका लेंगे। दस मिनट पकने के बाद दोस्तों ज़्यादा आपको पकाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि पहले से ही हम गोभी और आलू को फ्राई कर चुके हैं। थोड़ा हम ऐसे आलू को दबा के देख लेंगे। देखिए आलू दबे जा रहा है, इसीलिए ये सब्जी हमारा रेडी हो गया है। और ग्रेवी भी घट गई है, इसका जो शुरुआ है ये भी थोड़ा कम हो गया है। थोड़ा ये जो गाढ़ा गाढ़ा हो चुका है देख लीजिए। और अभी हमारा सब्जी खाने के लिए रेडी है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम फूल गोभी और आलू की सब्जी बना के घर में खा सकते हैं। इसके ऊपर अगर आप चाहो तो धनिए की छोटे छोटे टुकड़े काट के, धनिए की पत्ती के छोटे छोटे टुकड़े काट के इसको गार्निश कर सकते हो। हम अभी इसको खाएंगे, इसीलिए हमको गार्निश करने का कोई ज़रूरत ही नहीं है। तो दोस्तों फिर मिलते हैं। चलिए आज के लिए बस इतना ही। और आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा है, मेरा रेसिपी भी सही लगा है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक दीजिए, शेयर कीजिए लिंक को, और फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर कर लीजिएगा। वहाँ पर भी लाइक का एक बटन है, उसको भी दबा देना। और सबसे बड़ी बात है, सब्सक्राइब करने के बाद बेल बटन ज़रूर प्रेस कर लेना, ताकि मेरा अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास जा सके। तो चलते हैं दोस्तों, फिर मिलेंगे। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।